नमस्कार दोस्तों मैं मनुज कुमार आपका मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है दोस्तों आप अपने हॉम अप्लाइसिस के मकेने खुद बने दोस्तों ये वीडियो की हमारी शेमी आटोमेटिक वासिंग मशीन अगर आपको मेरी वीडियो परजन आ आई तो इसे लाइक करें अपने दोस्तों सेहर करें और अगर अपने मेरे चैनल पर निवीजिट के आये तो ससीय कİ dawn करें साथी बेल के बटनगा उल पर पैसकरतें काैँ हुसे तरसा की की आंने तो इसमे जब वहाइं गीली होती है तो हमें इसमें पीछे इससमें एक सेड में लिफा होताई एन का मतलब और इक सेड में लिखा होता डोस्तों, अल का मतलब line, इसका मतलब ये है कि दोस्तों, जिस सेर में L लिखा हुआ है यह वाला, उस सेर हमें इसमें face देना है, और जिस सेर में N लिखा है उδहर neutrally देना यह अगर दोस्तों इसमें neutral की जगे line जाएका लाइन की जाएगा तो ये मशीन करनद माने होता है दोस्तों यह जो हमारा फेस सिधा हमारा टाईमर में जाता है और टाइमर से यह हमारा मोटर के रनिंग पॉइंट पर जाता है और जोई। तो इसमें में बनता है मोटर के अंदर जिससे हमारी वाशिंग मशीन करनद माने लगते हैं तो दोस्तों इसको किस प्रकार पता करें कि हमारा इधर न्यूटल जा रहा है या लाइन इधर जा रही है तो उसके लिए हमें बोड को देखना होगा दोस्तों यह हमारा बिद्ली क इस सैड में या इस सैड में दोस्तों हमी देखते हैं तो हमारा टेस्टर इस सैड में गिलो नहीं हो रहा दोस्तों जल नहीं रहा आपको दीखने रहा होगो दोस्तों यह बहुत मंदा जल रहा है दोस्तों इस सैड में हमारा टेस्टर जल रहा है इसका मतलब यह है कि इसमे और हमारे हमारे मैं लीड में लाइन इधर है जब हम इसे ऐसे पलटेंगे तो लाइन इधर आ झाएगी और Dartmouth पेर करें इसके लिए हमें अनल को को ओकर ना फोल कर इसमे लगी हुई है इधर को हमें इधर करना है और की वाइर इदर है और न्यूटल को पॉइंट भी इधर ही है इससे जब हम इसमें सॉकिट को लगाएंगे स्विच में तो हमें इधर लाइन मिलेगी और इधर न्यूटल मिलेगा इससे हमारा मेगनेट फिल्ट बहुत कम बनेगा बनेगा नहीं और हमारी वासिंग मशीन करेंट नहीं और दूसरा कारण दोस्तों यह होता है इसमें करेंट मानने का कि जैसे जैसे जो मारा फ्रेंट पैनल है वासिंग मशीन का इसमें जो कपड़े जो वास करते हैं तो इसमें पाई पिहा पर लगाते हैं यह लिखा हुआ है इसमें वास वाटर इलेट इसमें जब पानी का पा पानी के शंपर्क में आएगा तो अब वाशिंग मशीन में कर्णट आ जाता है है तो दोस्तों इसके लिए आम front panel को खोलेंगे और front panel यह गोल्म का वायब ऊसको चेक करेंगे कि चाहिसे तार कटा हुआ तो motif और जहां तो पानी नीचे आ जाता है और नीचे आगर पानी मोटर के ऊपर चला जाता है वास मोटर पे जाता है और अधर इस्पीन की मोटर पे भी जाता है तो दोस्तों अगर पानी नीचे लिकेज होकर नीचे आ रहा है तो हमारी मोटर में पानी जाएगा और पानी जाने के वज़े is तो पाणी in की मोर यहीं अपर इस को कद्व जाएग्य और में करेंगे लंगे लिए व्रेर में देखना हुता है इसमें लीक्तो नहीं ऑर फिर इसमें यह भी देंगना उस्टों कि जैसे हमार करके है डाइर कहीं क्टी हुई तो नहीं है जैसे घरों में चूहें होता है वह वाय् spins करें उपर से नीचे तक कहीं से कोई यहाइर कटी हुई तो नहीं है और जहां पर हमें टेप लगा दें अगर आपको मेंरी वीडियो पर पसंद आए तो इसे लाइक करें अपने दोस्ते buyer करे और अगर आपने मेरे चैनल पर न्यू विजिट के आए तो इसे सब्सक्राइब करें साथ ही बेल के बटन को और प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो की नाटिपिकेशन आपको समय पर मिल जाए अच्छा दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार